अगली खबर की ओर बढ़ते हैं। भ्रामक विज्ञापन पर रामदेव को supreme court से झटका लगा है। supreme court ने बाबा रामदेव का हलफनामा ठुकरा दिया है और कोर्ट के आदेश की अवहेलना की गई है, ये टिप्पणी की है supreme court ने। रामदेव के माफीनामा को supreme court ने ठुकरा दिया है। केंद्र सरकार के जवाब से भी supreme court संतुष्ट नहीं है, ये कोर्ट ने टिप्पणियां की हैं। तो भ्रामक विज्ञापन मामले में बाबा रामदेव को एक और झटका supreme court से लगा, जहां माफीनामे से इनकार कर दिया supreme court ने और ये कहा कि कोर्ट के आदेश की जानबूझकर अवहेलना की गई। हलफनामे के माध्यम से माफी मांगी गई बाबा रामदेव द्वारा और ये कहा गया कि ऐसे विज्ञापन दोबारा नहीं दिए जाएंगे। लेकिन supreme court ने कहा कि हलफनामे में आप धोखाधड़ी कर रहे हैं, चूक होना बहुत छोटा शब्द है, आप मामले को हल्के में ले रहे हैं, आप डाकघर की तरह काम कर रहे हैं, ये पूछा supreme court ने। आपने केस दर्ज क्यों नहीं किया? उत्तराखंड को supreme court से फटकार लगी है, जिसमें कहा गया है उत्तराखंड सरकार को 3 अधिकारियों को फौरन निलंबित किया जाना चाहिए। शंकर आनंद हमारे साथ फोन लाइन पर हैं। शंकर, कड़ा रुख अख्तियार कर रखा है इस पूरे मामले पर supreme court ने। उत्तराखंड सरकार को अलग डांट पड़ी है और उसके साथ साथ ही लाइसेंसिंग अथॉरिटी से अलग सवाल किए हैं और बाबा रामदेव के माफीनामे पर भी supreme court की तल्ख टिप्पणी सामने आई है।
निश्चित तौर पर देखिए, जिस तरह से कोर्ट का ऑब्जर्वेशन कई मायनों में महत्वपूर्ण है और जिस तरह से supreme court ने कहा कि बाबा रामदेव और आचार्य बालकृष्ण को माफ करने के मूड में हालांकि फिलहाल जो है कोर्ट नहीं दिख रहा है। और जिस तरह से हालांकि बाबा रामदेव के द्वारा पिछली बार ही सुनवाई के दौरान में माफी मांगी जा रही थी, लेकिन कोर्ट ने कह दिया कि हम आपका माफीनामा स्वीकार नहीं कर रहे हैं। और supreme court ने ड्रग कंट्रोलर के कंडक्ट पर नाराजगी जताई है। इसके साथ में कोर्ट ने उस सरकार से पूछा है कि ड्रग कंट्रोलर और लाइसेंसिंग ऑफिसर की जिम्मेवारी क्या है, क्यों नहीं कर्तव्य की लापरवाही के लिए इन अधिकारियों को तत्काल प्रभाव से सस्पेंड कर दिया जाए।
जी
तो इस तरह का जो एक ऑब्जर्वेशन है वो कई मायनों में अलग माना जा सकता है।
जी
supreme court ने उत्तराखंड स्टेट लाइसेंस अथॉरिटी की शिकायत पर क्या कार्रवाई हुई है ये भी supreme court के द्वारा पूछा गया है। इसके साथ ही supreme court ने भी कहा कि ये लोग अपनी नाक के नीचे दबदबा बना के रखते हैं और जिस तरह से आप क्या इसे स्वीकार करते हैं, आयुर्वेद दवाओं का कारोबार करने वाली इससे पुरानी कंपनियां हैं। इसके साथ ही supreme court ने कहा कि अदालत का माहौल बनाया जा रहा है, क्योंकि देखिए पिछले बार की जो सुनवाई थी उस दौरान में ही कोर्ट के द्वारा ये ऑब्जर्वेशन देखने को मिला था। कोर्ट के द्वारा बाबा रामदेव और आचार्य बालकृष्ण जो है उन्हें कहा गया था कि जब इस मामले पर तमाम जो चीजें चल रही थी उस समय फिर प्रेस कॉन्फ्रेंस करने की कोर्ट के द्वारा।
बिल्कुल बिल्कुल। और supreme court के आदेश की अवहेलना की गई, ये भी supreme court ने टिप्पणी की और ये भी पॉइंट आउट किया शंकर कि ये जो चूक जैसा शब्द आप लिख रहे हैं बहुत हल्का शब्द है और आप इस माफीनामे में भी छेड़खानी कर रहे हैं। supreme court संतुष्ट नजर नहीं आया इस माफीनामे से।
एकदम आपने सही कहा है। देखिए, supreme court ने इनका कहना है कि विज्ञापन का उद्देश्य लोगों को आयुर्वेद दवाओं से जोड़े रखना है। मानो दुनिया में आयुर्वेद दवाएं लाने के वाले पहले व्यक्ति हैं। जिस तरह से बाकायदा कोविड काल की चर्चा हुई, कोरोना काल की चर्चा हुई, कोरोना काल के वक्त में जिस तरह से आयुर्वेद की दवाइयों का विज्ञापन किया गया, तो उस मामले को लेकर भी पिछली सुनवाई में इन तमाम बातों पर बाकायदा चर्चाएं हुई थी, दलीलें दी गई थी। और supreme court ने कहा कि हमें ये देखते हैं कि जिसमें 3 नोटिस दिए गए थे उसके बाद क्या कार्रवाई हुई है। एक तरह से कह सकते हैं कि supreme court ने ये भी कहा।
जी, जानकारी के लिए बहुत शुक्रिया।